Fighter jet की उड़ान के दौरान किसी भी इमरजेंसी की सिचुएशन में पायलट को अपनी जान बचाने के लिए इजेक्शन सीट हैंडल को खींचना पड़ता है। इजेक्शन ट्रिगर होते ही सबसे पहले स्मॉल एक्सप्लोसिव चार्ज कैनोपी पर लगे ग्लास को तोड़ देता है और कुछ जेट्स में पूरी कैनोपी जेट से अलग हो जाती है। इसके बाद सीट के नीचे लगा रॉकेट मोटर या रॉकेट कार्ट्रिज सिस्टम ट्रिगर होता है और 965 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर सीट सहित पायलट fighter jet से लगभग 30 फीट तक की ऊंचाई पर हवा में उछल जाता है। अब सीट में डिप्लॉय किए गए पैराशूट खुल जाते हैं और पायलट धीरे धीरे जमीन पर उतर जाता है।